Hello Pyaare bachoo, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। सो बच्चों, आज इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड थर्ड का subject EVS chapter 20 drop by drop discuss करेंगे। So let's start and please open your books page number 134। Chapter 20 drop by drop. Drop क्या होता है? बूंदे, पानी की बूंदे। Madhav lives in Bajju, a small village in Rajasthan. तो माधव एक लड़का है जो बज्जू एक विलेज का नाम है, जो कहाँ पे है? राजस्थान में। तो आप देख रहे हो ये इंडिया का मैप है, राजस्थान यहाँ पे पाया जाता है। राजस्थान का एक छोटा सा गांव है बज्जू, जहाँ पे माधव रहता है। It is hardly a village. वहाँ पे क्या है, मुश्किल से ही गांव नजर आता है। यहाँ वहाँ क्या है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा कम है, तो बहुत, अ, कम वहाँ पे दिखाई देते हैं लोग, तो बहुत मुश्किल से, हार्डली क्या होता है, मुश्किल से गांव दिखता है, क्योंकि वो क्या होता है, all you see is a sand all around. आप देखोगे वहाँ क्या होता है, चारों तरफ क्या होती है, रेत ही रेत होती है, और रेत बहुत जल्दी गर्म हो जाती है। वहाँ पे पानी की भी कमी पाई जाती है क्योंकि प्लांट्स बहुत कम होते हैं। जहाँ कहीं प्लांट होते हैं तो बहुत कम, वर्षा भी बहुत कम होती है, इसलिए पॉपुलेशन बहुत कम है। One can see some houses, आप देखोगे वहाँ पे कुछ ही घर होते हैं। When the sand does not blow, अगर रेत यानी कि हवा ना चले, रेत ना उड़े, तभी हमें कुछ हाउसेस दिखते हैं। Everyone in Madhav's family is upset. Madhav की फैमिली में हर एक जो भी उसकी फैमिली में रहता है वो सारे क्या है, अपसेट हैं। Every summer there is a water scarcity in his place. हर एक गर्मी में राजस्थान में पानी की स्केरसिटी मीन्स दुर्लभता, कमी पाई जाती है इन हिज प्लेस, इस स्थान में। दिस ईयर, इस साल भी इट इज़ वर्स, मतलब बहुत बुरा है। इट डिड नॉट रेन, बारिश नहीं हुई। मैंने आपको पहले ही बताया कि यहाँ पे बारिश एट ऑल मतलब बारिश भी नहीं हुई। हिज मदर एंड सिस्टर, जो बज्जू है उसकी मदर और सिस्टर हैव टू वॉक, चलते हैं ए लॉन्गर डिस्टेंस, बहुत बड़ी दूरी पर, टू फेच वाटर, पानी लेके आने के लिए। क्यों? क्योंकि as a nearby pond, जो उनके घर के हाउसेस के पास पॉन्ड है, हैज़ ऑल्सो ड्राई, क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है जिससे वो जो पॉन्ड है, तालाब है, उसका पानी भी ड्राई हो गया है, सूख गया है। ईच डे, प्रत्येक दिन, दे स्पेंड आवर्स, उन्हें काफ़ी घंटे खर्च करने पड़ते हैं, yes to get 4 pots of water, पानी के 4 पोट्स मटके जो आप देखते हो ना मिट्टी के बने होते हैं, उनको भरने के लिए इतने घंटे खर्च करने पड़ते हैं काफ़ी। While walking on the hot sand, क्योंकि रेत क्या होती है, बहुत जल्दी गर्म होती है, वहाँ पे वैसे भी गर्मी होती है। व्हाइल वॉकिंग, चलते चलते, ऑन द हॉट सैंड, गर्म रेत पर, देयर फीट बर्न, जलने लग जाते हैं। अब आपने भी देखा होगा जब हम समर्स डे होते हैं तो पैर काफ़ी धूप तेज़ होती है मई जून के महीने में, जून तो पैर क्या होते हैं, जलते हैं एंड ब्लिस्टर्स और छाले पड़ जाते हैं। Yes can not be avoided, और क्या कर सकते हैं हम, इनसे बच भी नहीं पाते क्योंकि बहुत तेज़ धूप होती है। और पानी लेने के लिए जैसे कि आपको इस पिक में दिखा रखा है, ये पॉन्ड दिखा रखा है, देखो कैसे राजस्थान की लेडीज़ मटके तीन तीन चार चार, ये देखो इसने भी तीन और इसने भी दो ऐसे लेके जाते हैं, तो नंगे पैर जा रहे हैं जिसके कारण उनके पैरों पे क्या पड़ जाते हैं, छाले पड़ जाते हैं। तो आपने देखा इंडिया के कई स्टेट्स में पानी बहुत ज़्यादा पाया जाता है और कहीं पानी की बहुत ज़्यादा कमी पाई जाती है। तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है, इंडिया के कौन से स्टेट में पानी की, राजस्थान में, ठीक है। When the train carrying water comes they are very happy. जब कभी ट्रेन आती है तो वो क्या लेके आती है, पानी लेके आती है। They are very happy, तो वो वहाँ के राजस्थान के लोग क्या हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। माधो's फादर, माधो के पिताजी जब आती है ट्रेन पानी लेके, गोज टू फेच वाटर, जाते हैं पानी लेने के लिए इन his camel cart, क्योंकि वहाँ राजस्थान में क्या चलते हैं, कैमल ही चलते हैं, तो वो अपनी कैमल गाड़ी को लेके जाते हैं, ऊँट गाड़ी को, ठीक है। What this does not happen often, पर ये अक्सर नहीं होता क्योंकि वो ट्रेन भी कभी कभार आती है तो लोगों को काफ़ी दिनों तक दिक्कत उठानी पड़ती है। पीपल की वेटिंग डेज, काफ़ी देर वेट करनी पड़ती है कई दिनों तक। एंड डेज फॉर वाटर, किसके लिए, पानी के लिए काफ़ी प्रतीक्षा करनी पड़ती है। Some people collect rain water, कुछ लोग क्या करते हैं जब भी बारिश आती है तो क्या कर लेते हैं, रेन वाटर को इकट्ठा कर लेते हैं कि ये काम आएगा। This is done by a special method. Rain water को भी कलेक्ट करने का एक खास मेथड है बाय मेकिंग टैंक्स। तो वो एक टैंक बना लेते हैं जिसको क्या नाम देते हैं, टैंका। Do you know, क्या आप जानते हो what a टैंका is, कि टैंका क्या है, and how it is built, कैसे बनाया जाता है। तो ये देखो एक पिक में दिखा रखा है, ये घर की छत के ऊपर ये रूफ है, ये किस तरह से रूफ बना रखी है, स्लैंटिंग वे से, इस तरह से जैसे कि पानी बहता है, ये पाइप दिखा रखी है। और ये इन्होंने अंडरग्राउंड टैंकर, धरती के नीचे, भूमि के नीचे, अर्थ के नीचे टैंकर बना होता है जिसमें रेन वाटर ढक जा, रेन वाटर पानी पड़ता है और इसको एक लिड ढक्कन से ढक दिया जाता है ताकि ये साफ सुथरा रहे। और इसमें एक छलनी भी होती है जिससे ये फिल्टर होके जाता है, उसको बोलते हैं सीप। अब आगे देखना आप, टू बिल्ड ए टैंका, एक टैंका बनाने के लिए pit is dig dug in the courtyard, अपने आंगन में क्या खोद लेते हैं, एक खड्डा खोद लेते हैं, डग होता है खोदना, पिट होता है गड्ढा। एंड it is made पक्का, और उसको पक्का बनाते हैं। The tanka is kept covered with a lid, और जो टैंका होता है इस टैंक को इस लिड दिए देखो ढक्कन के साथ ढक देते हैं और ये ऊपर से उठाने वाला भी है। With the roof of the house is made sloping, और जो उस हाउस की रूफ होती है वो किस तरह होती है, स्लोपिंग वे से, ताकि पानी नीचे बहे और वो एक पाइप लगा दी जाती है तो जैसे टैंकर में सीधा पानी जाए।
और क्या होता है, so that the rain water collected here flows through a pipe, ताकि जो पानी इकट्ठा होता है वो फ्लो के द्वारा एक पाइप के द्वारा बहता हुआ जाए इनटू द टैंका। टैंका में a sieve is attach to the mouth of the pipe so that no dirt goes to into the tanka. जो ही मैंने आपको बताया, एक छलनी टाइप होती है जो बीच में थोड़े थोड़े छेद होते हैं, वो अटैच कर दी जाती है कहाँ पे, पाइप के माउथ में, ताकि कोई भी डर्ट, कोई भी गंद उस टैंक में ना जाए। This water is use for drinking. फिर ये पानी भी क्या होता है, क्या हो जाता है, पीने के योग्य हो जाता है, इसको यूज़ कर लेते हैं आफ्टर it is clean, जब ये क्लीन हो जाता है, ठीक है। समटाइम्स कभी कभी Madho is allowed to take water from one of the tankers of the village. कभी कभी माधो भी जाता है पानी लेने के लिए। अब आपने देखा जो उसकी माधो की मदर और सिस्टर थी वो कहाँ से लेके आते थे, थोड़ा सा दूर जाके, जैसे हमने लास्ट पेज में पढ़ा था, mother and sister have to walk a longer distance to fetch water nearby pond. Nearby pond में नहीं, थोड़ा सा दूर के डिस्टेंस पे जाते थे। और उसके पापा कहाँ जाते थे, एक गाड़ी में और अपनी कैमल कार्ट में पानी लेके आते थे। अब क्या है, माधो, माधो कहाँ जाता है, वही टैंक में, जो विलेज का एक टैंक बना हुआ है, बना रखा है, जहाँ से लोग पानी लेके जाते हैं। तो ये तीनों अलग-अलग जगह से पानी लेके आते हैं। अब देखो, थिंक, सोचो, व्हाट आर द डिफिकल्ट्स, क्या क्या डिफिकल्टीज आएंगी पीपल फेस, जो लोगों को फेस करनी पड़ेंगी due to scarcity of water, अगर पानी की दुर्लभता पाई जाए। अब सबसे मेन पर्पस क्या होता है पानी को पीने का, सबसे तो हमें पानी पीने के लिए चाहिए, फिर वॉशिंग क्लॉथ्स के लिए चाहिए, वॉशिंग यूटेंसिल्स के लिए चाहिए, बर्तन धोने के लिए चाहिए, बाथिंग के लिए करनी चाहिए, ब्रशिंग के लिए चाहिए। इन सब आपको तो ये तो पता ही है कि वाटर के क्या क्या यूजेज हैं, तो आप लिख सकते हो। तो इसमें हमें डिफिकल्टीज आएंगी, ठीक है। अब फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, फ्रॉम वेयर, कहाँ से do the people in Madho's village fetch water for drinking, कि माधोज के गांव के लोग कहाँ से पानी लेके आते थे, कहाँ से लेके आते थे, फ्रॉम the pond. कहाँ था वो, लॉन्गर डिस्टेंस पे, कहाँ पे था, लॉन्गर डिस्टेंस, थोड़ी सी दूरी पर, काफ़ी दूरी पे। अब हम इसमें लिख सकते हैं, ये देखो फर्स्ट क्वेश्चन का answer, the pond is very far from the village, जो पॉन्ड था वो विलेज से दूर था। Sometimes I get water from a train that carries water, एक ट्रेन से लेते थे, जैसे कि माधो के पापा लेते थे, कैरीज वाटर। और क्या होता था, कई बार क्या होता था कि कहाँ से लेके आते थे, times they are also allowed to take water from tanka. कई कई बार वो कहाँ से लेके आते थे, टैंका में, जो आप हमने अब पढ़ा है, एक पिट खोद दी जाती थी और उसमें पाइप के द्वारा ये लेके जाते थे। यानी कि कहाँ से लेके आते थे, एक तो पॉन्ड से जो लॉन्गर डिस्टेंस पे था, एक कहाँ से लेके आते थे, ट्रेन से, और एक कहाँ से लेके आते थे, फ्रॉम the टैंका, ठीक है।
Who fetch water in Madhav's house? Madhav के हाउस में कौन कौन पानी लेके आता था? तो ये हमने पढ़ा है, माधव सिस्टर और mother goes to the pond to fetch water और Madhav's father goes to fetch water in his camel cart. और कहाँ से लेते थे? फ्रॉम द ट्रेन लिख सकते हो कि ट्रेन से जब कभी कभार आती थी। और माधव कहाँ से लेता था? फ्रॉम द टैंका। ठीक है, इन तीनों का लिख देते हैं, कभी कभार माधव और उसकी माधव की सिस्टर और माधव की मदर लेके आती थी, फिर माधव के फादर और फिर खुद माधव भी लेके आता था। आगे है third question, water collected in the tanka is mostly use for drinking. जो टैंका का पानी था, अभी हमने पढ़ा है कि वो पीने के लगभग यानी कि ज़्यादातर पीने के योग्य होता था, बिल्कुल होता था, क्योंकि उनमें देखो हमने पढ़ा था एसीव लगी होती थी जो उसको फिल्टर करती थी कोई, ताकि वो डस्ट ना जा सके। तो हम लिखेंगे yes the water in tanka is filter and covered, इसलिए उसको पानी पीने के लिए यूज़ किया जाता था। वाई पूछा ना क्यों यूज़ किया जाता था, इसलिए। अब देखो fourth question, is rain water collected in your house as well? क्या आपके घर में भी रेन वाटर इकट्ठा किया जाता है? If yes, अगर यस तो हाउ, कैसे किया जाता है? तो आप यस लिखोगे तो लिखोगे कि हाँ मेरे घर में रेन वाटर कलेक्ट किया जाता है, योर की जगह माई हाउस आ जाएगा। और कैसे किया जाता है? इन टैंक, जैसे पानी के बड़े बड़े प्लास्टिक के टैंक होते हैं, या सीमेंटेड टैंक होते हैं, उसमें या अंडरग्राउंड टैंकर में लिख सकते हो, या लिख सकते हो। अगर नो लिखोगे तो लिखोगे no there rain water is not collected in my house, कि मेरे घर में रेन वाटर, क्योंकि हमारे में पानी की कमी नहीं पाई जाती है हमारे घर में, इसलिए रेन वाटर कलेक्ट नहीं करता। आगे फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, can there be any other method of collecting water? क्या आपके पास कोई और भी मेथड है जिससे हम पानी को इकट्ठा कर सकते हैं? Yes, water can be collected in buckets, बाल्टियों में इकट्ठे कर सकते हैं, ड्रम्स में, बड़े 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 टैंकर्स में इकट्ठा कर सकते हैं। Just like Madhav, Sonal also faces water scarcity in her house. जैसे माधव ने किया वैसे ही सोनल भी फेस कर रही है, सामना कर रही है अपने घर में पानी की कमी को। She lives in Bhavnagar. Bhavnagar कहाँ पे है? गुजरात में। तो ये भी आप देख सकते हो। एक तो हमने राजस्थान में पढ़ा था, राजस्थान में पानी की कमी पाई जाती है। आप देखोगे इंडिया के मैप में गुजरात एक गांव है छोटा सा, Bhavnagar. Water is supplied only for half an hour in a day. और वहाँ पे वाटर सप्लाई, अब सप्लाई तो वहाँ जो पानी आता है, अब कई जगह क्या होता है पानी तीन टाइम आता है, कई बार मॉर्निंग और इवनिंग के टाइम आता है। तो वहाँ पे सिर्फ पानी किस लिए आता है, जैसे नहरों में सप्लाई के द्वारा आता है, सिर्फ हाफ एन आवर, आधा घंटा आता है, यानी कि एक अब वन आवर में कितने मिनट्स होते हैं? सिक्सटी मिनट्स। तो सिर्फ थर्टी मिनट्स के लिए हाफ हो गया ना डिवाइड करके, तो सिर्फ थर्टी मिनट्स आता है कि जितना मर्जी भरना है भर लो। तो उसमें भी पानी की कमी पाई जाती है, फिर पूरा दिन पानी नहीं आता। All the people of the area, तो इस एरिए के लोग भी क्या करते हैं, depend on only a single tap. तो एक ही सिंगल टैप के ऊपर डिपेंड करते हैं। Can you imagine what happens, क्या आप कल्पना कर सकते हो कि उनके साथ क्या होता है जहाँ पानी की कमी पाई जाती है। Sonal is determined to take water from the tap. Son, Sonal जो है वो टैप से टूटी, टैप से पानी लेकर आती है। Whenever she get a chance, अगर उसको चांस मिलता है, she fills her bucket, वो अपनी बकेट भर लेती है। Even if it just drop by drop, यानी कि वो अपनी बकेट रख देती है बूंद बूंद से। जैसे कई बार क्या होता है, हमारी जो टैप होती है लीकेज होती है, पर अगर हम उसके नीचे कोई बकेट रख देते हैं तो वो सुबह रखी तो दिन में भर जाती है, जो दिन में रखी रात को हमें क्या हो जाता है, एक एक बूंद से भी वो बकेट क्या हो जाती है, फिल हो जाती है। Let us find, आओ हम फाइंड आउट करते हैं how many drops की बूंद बूंद से, कितनी बूंद बूंद से will fill a bowl, एक बाउल भर जाता है और ए मग, और एक मग भर सकता है। आपने ये एक्टिविटी अपने घर पे भी करके देखनी है। Do activity as shown in the picture, इस पिक्चर में दिखा रखी है, and write answer in the box. Drops will fill a spoon, तो कितनी बूंद से, कितने ड्रॉप से एक स्पून को भर सकते हैं। तो मेरे तो सिर्फ दो ड्रॉप से ही एक स्पून भर गया। तो ये आपके स्पून के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका बिग स्पून है या स्मॉल स्पून है। तो आपने ये एक्टिविटी अपने घर में करके देखनी है अपने अपने स्पून से। अब फिर सेकंड पॉइंट क्या है, how many spoon will fill a bowl. अब कितने स्पून से एक बाउल भर सकता है। अब अब ये भी बाउल के ऊपर डिपेंड करता है। अब जैसे इसमें दिखा रखा है तो टेन भी हो सकते हैं, सेवन एट भी। अब आपके बाउल के ऊपर डिपेंड करता है और आप जो स्पून ले रहे हो उसके ऊपर। तो आपने ये घर पे करके देखना है, आपको काफ़ी मज़ा भी आएगा। अब देखो थर्ड में क्या है, how many bowls. अब कितने बाउल से एक मग को, अब मग क्या लोगे आप, अपने बाथरूम का भी ले सकते हो, मग आपका स्मॉल है या बिग है या ब्रॉड है थोड़ा सा, तो उसके हिसाब से होगा। तो इसमें थ्री बाउल्स आ सकते हैं। अब ये देखो फोर्थ में क्या है, how many mugs will fill a bucket, और कितने मग से बकेट। अब बकेट के साइज़ का भी फर्क पड़ता है और इसके मग के भी साइज़ का। तो मैंने एक ये वीडियो जग्स एंड मग्स जो मैथ की वीडियो थी, या तो आप मेरी वो वीडियो देख सकते हो, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, जिसमें मैंने वाटर के बारे में बता रखा है कि कितने ग्लासेस से एक जग भरती है और कितने मग से एक बकेट को भरा जा सकता है। नहीं तो आप ये करके भी देख सकते हो, ठीक है। सीन how, क्या तुम देखते हो कि कैसे to got so much water, कि कितना पानी भरा जा सकता है ड्रॉप बाय ड्रॉप से। अगर आपके घर में कोई भी टैप लीकेज हो रही है तो आप उसके नीचे बकेट रख के देखो रात को, और सुबह देखना उसमें एक बूंद से बूंद से किस तरह से वो बकेट भरती है, जब हाफ होती है। तो ये ट्राई करके देखना। जस्ट थिंक इफ, सोचो, if a tap leaks even drop by drop, अगर यदि एक टैप लीक होती है इवन ड्रॉप बाय ड्रॉप, तो उससे बूंद बूंद से हाउ मच वाटर, कितना पानी वुड बी वेस्ट, कितना पानी वेस्ट हो जाएगा। These picture show you something similar. तो ये कुछ पिक्चरें हैं जो आपको दिखाएँगी इस तरह से। तो ये देखो एक टैप है जिसमें देखो बूंद बूंद से करते हैं जैसे पानी क्या हो रहा है, वेस्ट हो रहा है। अब ये लड़का देखो, इसने भी टैप क्या कर रखी है, रनिंग कर रखी है, यानी कि चला रखी है, और ये ब्रश कर रहा है। तो कई जो है पर्सन्स वो क्या करते हैं, ब्रश करते हुए नल को खुला ही छोड़ते हैं। तो ये जो पानी वेस्ट हो रहा है, तो इस तरह से क्या होता है, बहुत ज़्यादा पानी वेस्ट हो जाता है। तो हमें ये सोचना चाहिए कि जब हम ऐसे टैप को मतलब हम रिपेयर नहीं कराते और ब्रश ब्रश करते हुए या शेविंग करते हुए कई जने क्या करते हैं, पानी को खुला छोड़ देते हैं। तो वहाँ पे देखो, जैसे कि हमने पढ़ा राजस्थान गुजरात में पानी की कमी पाई जाती है, तो हमें उनके बारे में सोचना चाहिए कि वो कितना पानी के लिए क्या कर रहे हैं, तरस रहे हैं, यानी कि उनको काफ़ी डिफ़िकल्टी उठानी पड़ती है। तो हमें पानी को सेव करना चाहिए। कैन यू थिंक, क्या आप सोच सकते हो of ways of saving water, कि कौन कौन से तरीके हैं पानी को सेव करने के। राइट योर सजेशन बिलो. तो आप नीचे कुछ सजेशन दोगे तो, तो पहले क्या करेंगे, do not leave the tap open, पानी को ऐसे खुला नहीं छोड़ना चाहिए। रिपेयर एनी लीकेज, कोई लीकेज हो रही है तो उसको क्या करेंगे, इन पाइपलाइन उसको रिपेयर करवाएँगे, मुरम्मत कराएँगे। Do not keep the tap running, चलती हुई नहीं छोड़ेंगे। ब्रशिंग योर टीथ या टेकिंग बाथ। तो अगर हम बात भी करते हैं तो हमें शावर नहीं, एक बकेट में फिल करके पानी को यूज़ करना चाहिए, क्योंकि शावर से भी, अब ये देखो take a bucket instead of a shower, पानी शावर की जगह हमें क्या यूज़ करना चाहिए, बकेट, बाल्टी का यूज़ करना चाहिए। यूज़ वाटर, जो हम पानी यूज़ करते हैं लेफ्ट आफ्टर वॉशिंग वेजिटेबल, सब्जियों को धोने के लिए उसको कहाँ कर सकते हैं, जो हमारे गार्डन में प्लांट लगे हैं उनमें यूज़ कर सकते हो। इस तरह से क्या हो जाएगा, पानी सेव हो जाएगा। आप कुछ और पॉइंट लिख सकते हो, जैसे कि हमने वो किए, जैसे हम कह देते हैं कि हमने कपड़े धोए, वॉशिंग क्लॉथ्स, उसके बाद जो वाटर हमने यूज़ करना है वो किस में कर सकते हैं, मॉपिंग में, यानी कि पोछा लगाने में यूज़ कर सकते हैं। हम जो हमारे कोर्ट यार्ड होते हैं उनको धोने की बजाय उसको मॉप कर सकते हैं, जिससे पानी की क्या होएगी, सेविंग होएगी। तो आप कुछ ऐसे पॉइंट लिख सकते हो चार पांच।
Have you seen water flowing unnecessary in your home, school और एनी अदर प्लेस वेयर? क्या आपने कभी पानी को अननेसेसरी बिना ज़रूरत के बहते हुए देखा है अपने घर में, स्कूल में या कहीं और जगह, तो वो कहाँ पे? तो आप लिखोगे, अगर नो में लिखना चाहते हो तो नो से, तो आंसर ही खत्म हो जाएगा। अगर लिखना चाहते हो yes there was a tap in my house या गार्डन या school, leaking water drop by drop, जहाँ से पानी क्या होता है बूंद बूंद लीकेज होता है। तो इसने जैसे हम होम लिख रहे हैं तो माय फादर गॉट इट, इसे रिपेयर कराएँगे एज सुन एज, जल्दी ही जल्दी, ठीक है। लुक एट द पिक्चर, अब आप कुछ पिक्चर्स को देखोगे ऑन द नेक्स्ट पेज और डिस्कस करोगे। Can we use the water, क्या आप पानी को यूज कर रहे हो? It has been use for one purpose, कि एक पर्पस के लिए, फॉर समथिंग एल्स और कुछ और के लिए। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हमने जैसे ये यूज़ किया था कि जो हम वेजिटेबल को वॉश कर रहे हैं उसके बाद वाटर जो लेफ्ट यूज़ को किस में यूज़ कर दें, प्लांट्स में यूज़ कर दें। या जो हमने वॉशिंग क्लॉथ्स में यूज़ किया है पानी उसको हम कहाँ यूज़ करें, मॉप में यूज़ कर दें। इससे क्या हो जाएगा, इन्होंने यही पूछा क्या हम दूसरे और पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं? Yes we can reuse water, हम पानी को दोबारा से भी यूज़ कर सकते हैं। कैसे? वॉशिंग वेजिटेबल जो पानी है can we use for watering plants, plants में यूज़ कर सकते हैं। वाटर ऑफ वॉशिंग क्लॉथ्स का यूज़ फॉर मॉपिंग, मॉपिंग में यूज़ करते हैं। तो ये री रीयूजिंग हो गया, रिसाइकलिंग हो गया पानी का। अब ये कुछ पिक्चर्स दिखा रखी हैं, जैसे हम लगा सकते हैं राजस्थान, गुजरात या कोई और स्टेट जहाँ पानी की कमी पाई जाती है। तो ये देखो कैसे पोट्स लेके जा रही हैं, टू टू पोट्स। अब ये देखो इसमें ये कैसे एक चार पाइपे कॉर्ड पे नहा रही है और उसका जो पानी वेस्ट हो रहा है नहाने का पानी वो नीचे कलेक्ट कर रही है। और फिर ये देखो अगली पिक्चर में क्या है, जो गाय के लिए यूज़ कर रहे हैं छोटे से उससे जो यूज़ कर रहे हैं कि ताकि पानी ज़्यादा वेस्ट भी ना हो और वो जो पानी है वो उसके पीने के लिए भी रख रखा है। यानी कि जहाँ पानी की कमी पाई जाती है वहाँ लोग पानी की रिसाइकलिंग भी करते हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी करके यूज़ भी करते हैं। तो आपने ये देखा इन पिक्चरों में। आगे क्या है, ड्रॉ लाइंस। अब आपने लाइन को ड्रॉ करना है यूजिंग डिफरेंट कलर्स, अलग-अलग कलर से भी कर सकते हो, to show which work will be done, कि जो काम हो रहा है आफ्टर द अदर, उसके बाद so that the same water, वही वाटर कैन बी रीयूज, जैसे कि इसने किया, ठीक है ना, वही नहाने वाले पानी को इसमें ये, ये इस तरह द्वारा से, जैसे मैंने आपको बताया कि जो वॉशिंग, आगे देखो वॉशिंग हैंड्स एंड फेस, अगर हम चेहरे और फेस को धोते हैं, ठीक है, तो वो पानी हम कहाँ यूज़ कर सकते हैं, यूजिंग इन द टॉयलेट, ठीक है ना, क्योंकि वो पानी गंदा है तो टॉयलेट इससे जैसे साबुन का या फेस का झाग होएगा वो टॉयलेट में गिर जाएगा। वॉशिंग क्लॉथ, कपड़ों का, मॉपिंग द फ्लोर। अब ये एक इन्होंने डन पहले ही करके दिखा रखा है, जैसे कि हमने क्वेश्चन में भी किया है, वॉशिंग फ्रूट्स एंड वेजिटेबल, उसको किस में यूज़ कर सकते हैं, वाटरिंग प्लांट्स, पौधों को पानी देने में। तो ये रीयूज हो गया। You have गिवन सम सुजेशन, हमें कुछ सुजेशन दिए गए, सलाह दी गई, कुछ तरीके बताए गए जिससे हम पानी को दोबारा से रीयूज़ कर सकते हैं। अब आपने देखा होगा कईयों का फ़िल्टर ऐसे होता है जिसमें पानी जो एक तरफ पानी निकलता रहता है और एक तरफ पानी फिल्टर होकर उसमें टैंक में इकट्ठा होता जाता है। तो कई जने उसके नीचे बर्तन वगैरह रख देते हैं, उससे पानी को जैसे यूटेंसिल्स होते हैं उसको क्लीन कर यूज़ these method. तो लोग कई मेथड यूज़ कर सकते हैं ओनली अंडर कंडीशन, कंडीशन के अंडर। अब जैसे कि फ़िल्टर होता है, फ़िल्टर में से एक पाइप में से पानी जो डर्टी वाटर होता है वो एक डर्टी नहीं होता, जैसे एक पानी पैप से लीकेज होता रहता है और दूसरे में इकट्ठा होता रहता है, तो वो पानी भी हम कलेक्ट करके उससे अपने बर्तनों को क्लीन कर सकते हैं। डू you know, क्या आप जानते हो, वन ऑफ द रीज़न, एक reason for the scarcity of water, पानी की कमी के कारण लोग waste it, which is because people waste it. क्या पानी की कमी के कारण लोग इसे, डू you know, क्या आप जानते हो, वन ऑफ द रीज़न, एक रीज़न ये भी हो सकता है for the scarcity of the water, कि पानी की कमी क्यों पाई जा रही है, बिकॉज पीपल वेस्ट इट, लोग काफ़ी पानी वेस्ट करते हैं। जस्ट थिंक, अभी सोचो, हाउ गुड, कैसे अच्छा होगा, इट वुड बी, कि अगर अच्छा हो, if everyone got water, कि अगर हर कोई पानी को क्या करे, प्राप्त कर सके। जहाँ पानी की कमी पाई जाती है वो कैसे होगा, अगर हम पानी को सेव करेंगे। हम सोचेंगे जहाँ लोगों को पानी नहीं मिलता, जैसे कि हमने इस चैप्टर में पढ़ा, कई जगह पानी बहुत ज़्यादा पाया जाता है और कई जगह पानी की कमी पाई जाती है। और कई जगह क्या करते हैं लोग, उसी पानी को जैसे रेन वाटर इकट्ठा करते हैं ताकि वो पानी री हमारा यूज़ में आ जाए, या जैसे वाटरिंग प्लांट्स का हो गया। तो हमें इस चैप्टर से हमें क्या स-, अ, मिलता है लेसन, कि हमें पानी को सेव करना चाहिए, वेस्टेज नहीं करना चाहिए। तो बच्चों आई होप आपको ये चैप्टर समझ आ गया होगा। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट वीडियो में। सो बच्चों गुड बाय, टेक केयर।